नमस्कार, Aamne Samne में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ है राजस्थान के गृह मंत्री श्री Gulab Chand Kataria. कटारिया साहब, आपका स्वागत Aamne Samne में।
धन्यवाद आपका बहुत बहुत।
विधानसभा चुनाव, लोकसभा चुनाव, निकाय चुनाव, पंचायती राज चुनाव, हर एक में भाजपा जीत हासिल करती गई, जबकि आप लोग खुद कहते हैं कि भाई इतने चुनाव से हमें तो काम करने का मौका ही नहीं मिला, तो क्या है इस जीत के पीछे का राज?
देखो, जो काम भी हमने किया है और चुनाव भी निपटाए हैं, ऐसा कोई नहीं कह सकता है कि हमने काम को बंद करके केवल चुनाव लड़े हैं। अगर कोई चाहे तो दो साल के कामों का विश्लेषण करके देख ले, जितना उन्होंने दो साल में किया, मेरा विश्वास है कि गृह विभाग में उतना और उससे ज़्यादा मैंने किया है। कोई चाहे तो उसका मूल्यांकन कर दे, किसी तीसरी एजेंसी से करा ले, ताकि उनको भी संतुष्टि हो जाएगी कि मैं जो बोल रहा हूँ उसमें कितना सत्य है।
ग्रामीण क्षेत्र में भाजपा की इतनी बड़ी जीत वाकई काबिल तारीफ है।
निश्चित रूप से पहली बार, वैसे सरकार तो हमने चार बार पहले भी बनाई, पंचायत राज में हमारा इतना नीचे तक पहुंचना नहीं हो पाया। अब की बार चूंकि राज्य में भी सरकार बनी, केंद्र में भी सरकार बनी, कुछ तो उससे कारण से भी है, और जनता भी ये चाहती है कि इनको एक बार पूरा काम दे करके भी देखें कि ये कितने काम में सफल होते हैं। तो जहाँ केंद्र सरकार की पूर्ण बहुमत का होना और राजस्थान में इतना बहुमत आना, और जनता के मन में विश्वास है कि एक बार कम से कम जब इनको समर्थन दिया तो सभी प्रकार से इनको देखा जाए, तो मैं सोचता हूँ वो भी एक प्लस पॉइंट हमारा रहा, जिसके कारण से जनता ने स्वाभाविक ग्रामीण क्षेत्र में भी और कुछ हमारे संगठन के ढांचे को भी इतने वर्षों में हमें काम करते करते अब गांव और पोलिंग स्टेशन तक हमारी इकाई है, पोलिंग स्टेशन तक हमारा कार्यकर्ता है। ये धीरे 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 बढ़े हम, और निश्चित रूप से कांग्रेस जो ये समझती थी कि पंचायत राज में, तो मैंने जो चुनाव के पहले
देखिए, एक आम धारणा भी ये थी कि भाजपा शहरों की पार्टी है,
सोचते थे, पर मैंने अब की बार उनको गांव से भी बाहर इसलिए किया कि मैंने जो लास्ट टाइम पर जो अमेंडमेंट किया पंचायत राज में, क्योंकि पहला कोई अनपढ़ होता था तो भी सरपंच बन सकता था, कोई न, तो मैंने शिक्षा को जोड़ करके जो मठाधीश बन करके इस पंचायत राज पर बैठे थे उनको निकालने के लिए शिक्षा से जब जोड़ा तो कई लोगों ने जिन्होंने कपड़े सिला सके चुनाव के पहले, वो सारे के सारे बाहर निकल गए। एक तरह से उन्होंने लोकतंत्र को शिक्षा के आधार पर कुछ खड़ा किया जाए, या विचार।
पर आप मुझे एक बात बताइए कि ठीक है पंचायती राज चुनाव में ये बदलाव आप लेकर आए हैं, पर एमपी एमएलए भी तो शिक्षित होना चाहिए ना, वो कब लाएंगे?
देखो, एमएलए एमपी को कुछ भी काम नहीं करना पड़ता, कागज इधर से देना पड़ता है। मंत्री होता है उसके हाथ से कोई आदेश निकलता है। सरपंच इतनी पावरफुल पोस्ट है कि उसके हाथ से लाखों रुपया, लाखों रुपये, मैं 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 आपको बहुत इत्मीनान से साथ कह रहा हूँ, कि जो सैंक्शन उसे निकालना है, जो ऑर्डर उसे करना है, जो काम को उसको करना है, अधिकार मेरे को सौ रुपया भी एज ए एमएलए सरकार के फंड से निकालने का अधिकार नहीं है।
कटारिया साहब, ये बात हजम नहीं हुई कि मतलब सरपंच के लिए तो शिक्षित होना जरूरी है और एमएलए के लिए नहीं।
लेकिन सरपंच के पास हर साल एक करोड़ रुपया आता है, एक करोड़ रुपया को काम कराता है। अगर वो अनपढ़ होगा तो उसका सेक्रेटरी कहीं भी अंगूठा लगा देता है। और मैंने जितनी अपीलें सुनी उसके आधार पर मैंने महिलाओं को जिस ढंग से रोते हुए देखा कि भाया मैं तो कहीं भी नहीं किया, तो जहाँ कहा इसने वहाँ अंगूठा लगा दिया। तो मैंने वहीं से इस बात को समझने की कोशिश की कि कम से कम जिस पोस्ट पर, ये एक ऐसी संस्था की पोस्ट है, प्रधान की, प्रमुख की और सरपंच की, जिसके पास लाखों करोड़ों रुपए का बजट रहता है, खर्च करता है और उसको देखता है और आगे तरक्की का रास्ता है। एमएलए आएगा, अपनी बात रख देगा, चला जाएगा। मंत्री होगा उसको ज़रूर फाइलों को डील करना पड़ता है, सामान्य एमएलए को कोई कर
लेकिन पर आप क्या मानते हैं कि धीरे धीरे करके क्या ये एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एमएलए और एमपी तक आनी चाहिए?
देखो देखो मैंने मैंने लोकतंत्र को और विशेष करके गांव के लोकतंत्र को सही रास्ते पे लाने का प्रयत्न किया और सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी हरियाणा के केस में मेरी बात को तायीद दी।
आफ्टर ऑल पढ़ रहा है भारत, बढ़ रहा है भारत। जी,
इसका मतलब यह है कि आगे भी सोचना चाहिए, सोचने में कोई हर्जा नहीं है।
कि इस राह पे चल पड़े तो आगे चल के ये होगा
और ये हिम्मत ये हिम्मत का काम किया है। पहले हिंदुस्तान में पहला राज्य होगा जिसने शिक्षा के साथ अपने ग्रामीण जनप्रतिनिधियों को जोड़ने की हिम्मत की।
और मेरे ख्याल से आने वाले वर्षों में इसका प्रभाव दिखाई देगा कटारिया साहब।
निश्चित रूप से इस बार भी दिखाई दिया। जो लगता था कि मेरे ट्राइबल एरिया में कोई चुनाव लड़ने वाला नहीं रहेगा, वहाँ इतनी वेल क्वालिफाइड ट्राइबल बच्चियाँ आई है जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता।
एक और जो डिबेट है जो आजकल छिड़ी हुई है संपूर्ण भारत में, वो है इंटॉलरेंस को लेकर। आप क्या मानते हैं कि ये चीज़ पहले भी थी, भारत में पहले भी इंटॉलरेंस रही है, भाजपा सरकार के आते ही ये मुद्दे क्यों उठने लगते हैं?
देखो, मैं सोचता हूँ इंटॉलरेंस तो हमेशा थी, कोई आज नहीं थी, ऐसा नहीं है। लेकिन चूंकि भाजपा इतनी बड़ी ऊंचाई पे पहुंच गई, ये लोगों को पच नहीं रहा है और इसलिए वो किस आधार पे भारत को कमज़ोर करे, तो एक ही पक्ष है जिसमें बार बार हिट करते हैं कि कैसे सांप्रदायिक विद्वेष को फैलाया जाए और कैसे इस बात को किया जाए।
क्यों क्यों नहीं, पर ये क्यों, सिर्फ ये क्यों? और भी तो बहुत सारे मुद्दे हो सकते हैं ना।
नहीं नहीं, ये मुद्दे में कांग्रेस जानती है कि वोट की चोट कहाँ की जाए और कैसे की जाए। अगर उनको कोई आरोप लगाना तो हमारी वर्किंग पे आरोप लगाए, हमारे काम पे आरोप लगाए, हमारे द्वारा किए गए कामों पर लगाए। इधर उधर के झगड़े ला करके जिस प्रकार से बातों को फेंक करके जो समाज में तनाव लाने की कोशिश करते हैं, ये उनका पुराना खेल है। हमको गालियाँ दे करके उन्होंने इतने साल तक राज किया, लेकिन धीरे धीरे जनता समझने लगी है कि वास्तव में बीजेपी क्या है। हमने तो 50 साल तक गांधी जी के हत्यारे की गालियाँ ही सुनते रहे और इसके कारण से उनका काम चलता रहा। कभी वो मुसलमान को सांप्रदायिक बताते हैं हमको, कभी और कुछ कहते हैं। अब की बारी उनकी सब तुरंत फेल हो गई, इसके कारण से अब उनको वापस उन्हीं को भड़का करके किसी तरह से विद्वेष पैदा करने का एक षड्यंत्र है।
आप राजस्थान के गृह मंत्री हैं और हाल ही में टोंक मालपुरा में आईएसआईएस को समर्थन देते हुए नारे लगे हैं। क्या राजस्थान की सिक्योरिटी एजेंसीज आईएसआईएस के डेंजर को समझते हुए उसका सामना करने के लिए खड़ी हैं? ये हम आपसे जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हम ब्रेक के बाद अभी वापस आते हैं। आप लोग देख रहे हैं जी हाँ Aamne Samne. ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। आईएसआईएस एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन है जी, ठीक है। आज अगर हमारे राजस्थान में टोंक मालपुरा में उसको समर्थन देते हुए नारे लगे हैं तो ये एक चिंता का विषय है और माना जाना चाहिए। आप क्या कहते हैं?
देखो, निश्चित रूप से घटना उत्तर प्रदेश की होती है और व्हाट्सएप पे कोई चीज़ डाली जाती है, उसका विरोध करना लोकतांत्रिक अधिकार है उनका, लेकिन उस लोकतांत्रिक अधिकारी का देशद्रोहिता में परिणित होना ये कुछ जो शरारती तत्व है उनका है। मैंने उनको आइडेंटिफाई किया, वीडियोग्राफी में भी किया और उसके बाद करने के बाद मैंने उन लोगों को गिरफ्तार भी किया, देशद्रोह का मुकदमा भी बनाया। मैं ये गारंटी तो नहीं दे सकता हूँ कि अब इतना बड़ा जो देश है उसमें से अब कोई भी इस प्रकार की प्रवृत्ति से जुड़ा हुआ व्यक्ति अब इस राजस्थान में नहीं या हिंदुस्तान में नहीं है, लेकिन मेरा और पुलिस का जो काम था इस प्रकार की एक्टिविटी जिसने की उसके खिलाफ जिन धाराओं में केस बन सकता है उन धाराओं में केस बनाकर उनको गिरफ्तार किया है।
और अभी जो इंडियन ऑयल के मार्केटिंग मैनेजर वाला केस है वो कितना चिंता है?
देखो, निश्चित रूप से, पर आप इसको प्लस पॉइंट क्यों नहीं सोचते हो? अगर मान लो ये मेरी पुलिस एफिशिएंट नहीं होती तो इतने बड़े अधिकारी को ढूंढ के कैसे निकालती? इसका मतलब पुलिस ने भी अपनी कोई न कोई एक्टिविटीज़ को प्रारंभ कर रखा था, इसलिए इतना बड़ा अधिकारी जिस पर कोई डाउट किया नहीं जा सकता, पुलिस ने किसी न किसी सोर्स से उसके सारे के सारे जो थे उनको जुटाने का प्रयास किया और जुटाने का प्रयास करने के बाद उसको गिरफ्तार किया और उस सारे के सारे प्रकरण खोलो। इसका मतलब यह है कि एक्टिविटीज लंबे समय से भी चल रही होगी। पुलिस के घेरे में जब ये आई तो हमने उस पर तुरंत कार्रवाई की और मैं सोचता हूँ कि भविष्य में और वो कितना बिगाड़ा करता, उससे पहले ही हमारी पुलिस ने सक्रिय रह करके उसको दबोच लिया।
रिसर्जेंट राजस्थान दो साल के साथ आपने एक तरह से जोड़ के किया, बहुत भव्य फंक्शन हुआ, बड़े करोड़ों को जी, बड़े लंबे बड़े बड़े फिगर सुन रहे हैं हम जितने एमओयू साइन हुए। कटारिया साहब, पिछली बार भी रिसर्जेंट राजस्थान हुआ था, मेरे ख्याल से पचास प्रतिशत भी एमओयू पिछली बार भी ऑनर नहीं हुए थे। एक तरफ हाइप अलग है सर, जमीन पर कितना फायदा होता है?
आपको जाना होगा ना, पिछली बार 2007 में किया जब हमारी सरकार का समय कम बच गया था, उसको धरती पे लाने का काम आने वाली सरकार का भी था, उसने उसमें किसी प्रकार की रुचि नहीं दिखाई। इसलिए अब की बार हमने सोच करके समय के पहले दो साल पहले ही एमओयू किया है ताकि इसको धरती पर उतारने की दृष्टि से जो जो भी सुविधाएं इन इन्वेस्टरों को लाने के लिए लगाना है वो लगाएं। आज ही हमने कैबिनेट में पाँच छः प्रकरण को फाइनल किया है, उसमें लगभग पाँच हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट आकर के और लगभग दस हज़ार लोगों को रोज़गार मिलेगा। आज ही उनके साथ जो है ना हमने कैबिनेट में निर्णय करके उनके सारी जो छूट देनी उसको दी है। जिनके साथ हमने तीन लाख और बीस हज़ार करोड़ रुपए का जो एमओयू किया है, एक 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 को निरंतर उसके पीछे पड़ कर के इन्वेस्टमेंट लाने का प्रयत्न भी कर रहे हैं। वो हमारा
हाँ, क्योंकि सर पीछे पड़ना पड़ेगा, ये नहीं कि बस आगे वो एमओयू साइन हो गया, पर ये है कि सर I think आपने अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को भी बोल दिया और मिनिस्टर्स भी आपके चेज कर रहे हैं एमओयूज को कि किसी भी तरह जो कागज पे है उसको धरातल पे उतारें, जमीन पर आए वो।
ना ना भाई, जनता का फ़ायदा तो तभी होगा कि कागज़ धरातल पर उतरे, नहीं तो केवल हमारी बात हो जाएगी।
हम्म।
और ये हमारा हमने इसलिए इतना जल्दी किया ताकि हमारे पास पर्याप्त समय होगा।
पर लेकिन आप भी ये समझ रहे हैं कि एमओयू साइन होना सिर्फ एक पहला कदम है, हाँ। अभी मतलब वो पूरी दौड़ अभी बाकी है,
निश्चित रूप से कदम जब बढ़ाया है तो कदम बढ़ाया है तो सफलता के लिए ही बढ़ाया है, जनता के लिए ही बढ़ाया है।
उसको ऑनर करना बहुत जरूरी है।
ये सोच के ही बढ़ाया कि राजस्थान जिसको बीमारू बना दिया था उसको फिर से इन्वेस्टमेंट ला करके लोगों को जब हमने पंद्रह लाख रोजगार देने की बात की है तो पंद्रह लाख लोगों को केवल सरकारी नौकरी तो नहीं दे सकते हैं, कोई न कोई इंडस्ट्री और इस तरह से लाना पड़ेगा जिसके कारण से कौशल विकास से बच्चों को रोज़गार मिलेगा।
बिल्कुल जी।
और ये बात आपको एक साल में लगेगा कि हम लोगों ने ये जो तीन लाख बीस हज़ार या चालीस हज़ार जो भी इन्वेस्टमेंट हमारे पास आया है उसमें से मैक्सिमम लाने का प्रयत्न करेंगे, सफलता निश्चित रूप से मिलेगी और आगे भी मिलेगी।
कांग्रेस का ये आरोप है कि भाजपा के नीचे सरकारी मशीनरी जो है वो बहुत सुस्त होकर काम करती है और उदाहरण के तौर पे गिरदावरी रिपोर्ट डेडलाइन पे डेडलाइन निकलती गई, बहुत डिले में आके, और इसकी वजह से हमारे किसानों को बहुत नुकसान।
मैं सोचता हूँ कि कांग्रेस वाले इस बात की बहस में आ जाएं कि उन्होंने अपनी गिरदावरी कब शुरू की, कब उसने कंप्लीट की, कब उन्होंने मेमोरेंडम बनाया और कब भेजा और कब पैसे प्राप्त किया। मैं दावे के साथ वो जिस मंच पे आना चाहें उस मंच पे तारीख वाइज अपने आंकड़े लेकर आ जाएं।
मतलब हम लोग ये माने कि सरकारी मशीनरी सुस्त ही रहेगी, चाहे कांग्रेस हो चाहे भाजपा हो।
पचास एक मिनट, पचास पचास ऐसा नहीं है। मैं ये गारंटी से कह सकता हूँ, पहली बार जब आपने पिछली बार जब ओलावृष्टि हुई थी, फसलों का नुकसान हुआ, मैंने विधानसभा में घोषणा की थी, उस समय फरवरी एंड था और मार्च का महीना था। मैंने कहा मैंने अप्रैल पंद्रह के पहले पहले अपना पैसा डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगा और आपने देखा मैं पंद्रह दिन में अपनी गिरदावरी कंप्लीट की, अपना मेमोरेंडम बनाया। हिंदुस्तान में पहला राज्य है राजस्थान जिसने खराबा पचास परसेंट से ऊपर का ही पैसा मिलता था। हमने केंद्र सरकार के मुख्यमंत्री जी के साथ जाकर के प्रयत्न किया, तैंतीस परसेंट से ऊपर खराबे को भी हमने जुड़वाया, रेट में भी उसको डेढ़ा किया और डेढ़ा करने के बाद चौदह सौ करोड़ रुपया हम केंद्र से लेके आए, बाकी हमारे पास जो पैसा था दिया। छब्बीस सौ करोड़ रुपया अठारह लाख किसानों को मैंने ऑनलाइन बांटा है। एक सिंगल शिकायत आप किसी मीडिया के माध्यम से भी राजस्थान में दर्ज हुई हो तो उसका जिम्मेदार मैं बैठा हूँ। ये एफिशिएंसी नहीं है तो क्या है? केवल शब्दों से कह देना बात दूसरी है। मैंने हमेशा इस बात को माना है और अभी भी मैंने गिरदावरी जो है ना वो करा ली, करा कर मेमोरेंडम बना लिया। चौदह लाख हमारा चौदह हज़ार जो है ना गांव, चौदह हज़ार चार सौ सैंतालीस गांव हमारे इस पचास परसेंट से अधिक खराबे में आया है, उनको हमने अकाल की राहत के लिए डिक्लेयर कर दिया गांव।
कब तक मिलेगा?
और मैंने आज आज ही किया कैबिनेट में, आज कैबिनेट में किया और मेमोरेंडम बनाकर मेरे सेक्रेटरी को मैंने दिल्ली भेज दिया और मैं और मुख्यमंत्री भी जा कर के उसके लिए जो कुछ सुविधाएं हमको लाने, साधन लाने उसके, मैं सोचता हूँ इतना जल्दी, जबकि हमारे पास पटवारियों का असंतोष था, काम में उन्होंने विघ्न डाला, हमारे पास पटवारियों की कमी है, कमी होते हुए भी हमने एक दूसरे को एक्स्ट्रा चार्ज दे करके भी हमने पंद्रह दिन हम ज़रूर डिले हुए हैं, जो हमारा पंद्रह अक्टूबर से लेकर पंद्रह नवंबर तक का गिरदावरी का समय है और आज अपन दिसंबर में बैठे हैं पंद्रह में, मैंने पूरा बनाकर मेमोरेंडम दिल्ली तक भेज दिया है।
इसमें डिले ना रहा, लेकिन पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स में तो भाजपा ने डिले करा जी, उसका क्या कारण रहा ये हम आपसे जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। अभी वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। सर, पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स में डिले क्यों रहा? वो तो आप मानेंगे रहा, मतलब कोर्ट को आप लोगों को पूछना पड़ा कि भाई क्या बात है, विमेन कमीशन खाली पड़ा है, ह्यूमन राइट्स कमीशन का पोस्ट खाली पड़ी है, चाइल्ड प्रोटेक्शन राइट्स वाला तो अभी तक भी है, क्या रहा?
देखो, कुछ पद खाली हैं, कुछ भरने का सूचना अधिकार को अभी किया, लोकायुक्त का किया, ये बात ये
सर, जब अशोक गहलोत साहब की सरकार थी तो भाजपा बहुत वोकली इस चीज को अपोज किया करती थी कि पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स क्यों नहीं हो रहे हैं, और आज जब आपकी बारी आई है तो दो साल।
नहीं नहीं ये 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 अपोज करने का कोई सवाल नहीं है, ये तो हमें अपनी पार्टी के लोगों के द्वारा ये बार बार आग्रह किया जाता है। कांग्रेस अपोज करके वो क्या लेगी इसमें से? अपॉइंटमेंट होंगे तो हमारे लोग के होंगे, उनको तो और दर्द होगा।
और, और सर ये तो भाजपा के ही
मैं सोचता हूँ कि उनको तो उनको दर्द नहीं है, हमारा कार्यकर्ता जरूर चाहता है कि समय पर अगर उसको भी काम करने का मौका मिले तो प्रयत्न करते। थोड़ा सा डिले हुआ है निश्चित रूप से।
सर सिर्फ कार्यकर्ता के चाहने की बात नहीं है कटारिया साहब, आप ये मानते हैं कि ये बोर्ड्स जो हैं ये एक बहुत ज़रूरी रोल निभाते हैं सिस्टम में?
नहीं, जो जरूरी निभाते हैं, जिसके कारण से हमको करना है उनको हमने किया है, किसमें डिले हुआ है निश्चय नहीं नहीं ऐसा नहीं है, कुछ डिले हुआ है कुछ में, इसको स्वीकार स्वीकार करने में मुझे क्या ऐतराज़ है भी इसका एकदम तो मैं नहीं, क्योंकि इसके बारे में बैठ कर के मुख्यमंत्री जी और हम सब लोगों को बैठ के निर्णय लेना पड़ता है।
और मतलब जिनमें जो नहीं निभाते हैं उनमें वो कोई जरूरी रोल नहीं निभा रहे हैं। दो साल इतना डिले क्यों हुआ सर?
मैं अकेला तो उसके लिए निर्णय लेने की क्षमता में नहीं हूँ, लेकिन ये बात सही है कि इसको स्वीकार करने में मुझे कोई ऐतराज़ नहीं कि कई जगह जो निर्णय हमको करने थे, जिन पोस्टों के कारण से जनता को कोई रिलीफ मिलती है, उसमें डिले हुआ है।
सर ऐसा तो नहीं है कि कहीं, और अभी भी जो पेंडिंग है वो कब तक होंगे पूरे?
अभी वो तो हम आग्रह करेंगे मुख्यमंत्री जी को, अपनी टीम को कि जितना जल्दी हो सके करें।
क्योंकि सर अब तो रिसर्जेंट राजस्थान भी हो गया, अब क्या डिले है?
मैं सोचता हूँ कि जो काम जनता के लिए आवश्यक है और नीचे तक ले जाना है, वो सारे के सारे काम हमने समयबद्ध करने का प्रयास किया है।
आप किसी भी कारण पंचायत चुनाव से लेकर पंचायत की बाकी सारी व्यवस्थाएं, जितना हमने पानी के अभी एक तरह से संरक्षण के लिए हमने जो फोर वाटर कंसेप्ट है उसको नीचे तक ले गए हैं। हमारी तीन बड़े बेसिन हैं, साबरमती बेसिन है, माही बेसिन है, चंबल बेसिन है, उसका काम हमने शुरू किया है ताकि उसके कारण से हमारा इरिगेशन का एरिया बढ़े। एक झटके में हमने पाँच हज़ार टेन प्लस टू स्कूल खोले जो आज दिन तक इस राजस्थान के इतिहास में कभी नहीं खुले। हमने एक तरह से
सर हम उम्मीद करें, आपने भी पीछे आ, कुछ महीनों में सारे आपके जो डिपार्टमेंट्स हैं अंडर सर, पाँच छः डिपार्टमेंट, सबकी आपने मीटिंग्स ली और एक तरह से मतलब ये था कि भाई क्या हमारे डिपार्टमेंट्स फुली प्रिपेयर्ड है, क्योंकि सर अक्सर ये होता है कि जब कोई आपदा की स्थिति आती है ना, अब जैसे अपन चेन्नई को ले लें, आम आदमी जरूर खड़ा हो गया लेकिन स्टेट मशीनरी समहाउ कोप अप नहीं कर पाती। राजस्थान तैयार है हर किसी तरह की आपदा के लिए?
मे, मेरे हिसाब से आप स्वयं ने और राजस्थान की जनता ने देखा होगा इस बार जो बारिश के समय में जहाँ जहाँ अतिवृष्टि हुई, जिस जिस प्रकार का एक तरह से बाढ़ की स्थिति बनी, राजस्थान में एक भी व्यक्ति मृत्यु के शिकार नहीं हुआ।
नहीं हुआ जी, बिल्कुल।
केवल वो लोग शिकार हुए जिन्होंने जानबूझ करके अपनी गाड़ी कैसी बहते हुए पानी में डाल दी। बाकी जो लोग फंसे हुए थे उनको सात हेलीकॉप्टर इन एडवांस रख करके हमने हर आदमी को लिफ्ट किया। इसके लिए तो राजस्थान की जनता को धन्यवाद देना चाहिए कि आपदा प्रबंधन ने जिस ढंग से हमको केंद्र से सहायता लेनी पड़ी वो ली, गुजरात की टीम को बुलाई, हमने चेन्नई की टीम को यहाँ बुलाई और नावें और उनके साधनों के साथ बुला करके हमने जो काम किया है वो केंद्र सरकार ने हमको उसके लिए सराहा है कि वास्तव में आप लोगों ने जिस ढंग से काम किया है किसी प्रकार की जनहानि नहीं होने दी।
क्राइम ग्राफ 2014 में, 2015 में नीचे आया है।
बारह से तेरह उनका राज था, तब क्राइम चौदह परसेंट बढ़ा। उनके राज से मेरे राज में चौदह में क्राइम बढ़ा तो सही, लेकिन चौदह से घट करके आधा होकर सात परसेंट हुआ। और इस साल एक जनवरी से लेकर इकतीस अक्टूबर तक मैंने पूरा विश्लेषण किया और मैं उनको चुनौती देता हूं कि मेरे एक आंकड़े को वो गलत साबित कर दे तो मैं इस बात को मान जाऊंगा।
सर ये जो क्राइम, हम्म
पहली बार, पहली बार हमारे जो आईपीसी के अपराध है वो पाँच पॉइंट पाँच कम हुआ है।
जी आपने खुद ये चीज़ बार बार कही है कि हम लोगों को थाना को जो है हमारे को उसको और बहुत स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। मेरे ख्याल से एक बार आपका ऐसा कुछ कथन था कि डीजीपी से मिल सकते हैं, एसएचओ से मिलना मुश्किल है। तो अभी आपने जिला में और हर जगह जाके आप बैठ के भी कर रहे हैं, तो सर क्या गृह मंत्री जाके एक एक थाना संभालेंगे?
नहीं नहीं, संभाले नहीं। एक टीम को एक्टिव करके काम के अंदर लगाने के लिए अगर मैं स्वयं दौरा करूंगा तो मेरे अधिकारियों को दौरा करना ही पड़ेगा, और मैं जब दौरा करके जाऊंगा तो एसपी को अपनी जगह छोड़ करके नीचे थाने तक जाना ही पड़ेगा और उसी की मॉनिटरिंग करता हूँ। इसलिए निरीक्षण हंड्रेड परसेंट पूरा हुआ। मैंने आठ सौ इकसठ जो थाने हैं उनका स्वयं का एक एक का मूल्यांकन किया, उनका ग्रेडिंग सिस्टम किया। हर थाना हर महीने देख सकता है कि मैं आठ सौ इकसठ में तीन सौ पैंतीस पे हूँ या आठ सौ तेरह पे हूँ, उसका हर महीने का ग्रेडिंग करके उनको कागज़ भेजता हूँ। एक दूसरे के बीच में कंपटीशन शुरू हुआ।
आज ये जब आपने हमें बताया कि भाई महिलाओं के खिलाफ भी जो अत्याचार होते हैं, जो क्राइम होते हैं, उसमें भी हम लोग माइनस में इस बार हमारा है, कोई बढ़ोतरी नहीं हुई, कम हुए हैं, तो बहुत खुशी हुई। क्योंकि सर अगर हम लोग नेशनल फिगर में देखते हैं तो राजस्थान थर्ड हाईएस्ट स्टेट में आता है अगेंस्ट क्राइम्स अगेंस्ट वुमेन। इसको आप सस्टेनेबल करके आगे तक कैसे लेके जाएंगे, ये मेरा आखिरी प्रश्न है आपसे।
देखो, कोशिश कर रहे हैं, एकदम तो मैं ऐसा नहीं कह सकता हूँ कि मैं कल से बिल्कुल ही ख़त्म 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 नहीं कर सकता हूँ, लेकिन प्रयास किया है और प्रयास के साथ महिलाओं को आत्मविश्वास पैदा करने के लिए भी मैंने हज़ारों बच्चियों को एक तरह से उनको मेरी पुलिस फोर्स को भेज करके मनोबल बढ़ाने का भी प्रयत्न किया।
हाँ सर, कहते हैं ना कोशिशें कामयाब होती हैं। हम्म
मैंने हर स्कूल और कॉलेज के बाद जिस प्रकार से गुंडागिर्दी होती है, आज की तारीख में आप देखोगे पुलिस की प्रेजेंस के कारण से सामान्यतः आपको कहीं दिखाई नहीं देता है। मेरा जो माइनस पॉइंट आपने नहीं बताया, मैं बताता हूँ। मेरा अगर कोई दुखद विषय रहा है तो छोटी छोटी बच्चियों के साथ जिस जगह रेप हुए हैं इस कालखंड में, वो वास्तव में मेरे लिए भी और प्रदेश के लिए बहुत ही चिंता का विषय है। लेकिन अपराधियों को पकड़ लिया, उनको मैंने जो भी उनके खिलाफ कार्रवाई करनी वो तो मैंने की है, लेकिन ये एक, एक ऐसी प्रवृत्ति जो पैदा हुई है वो वास्तव में एक, हाँ, तो निश्चित रूप से उस वो दृष्टि से मैं ज़रूर ये मानता हूँ कि मैं इसमें जितनी सफलता मुझे अर्जित कर लेनी चाहिए थी उसमें अभी भी नहीं कर रहा हूँ, प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन कमजोरी को स्वीकार करने में एक मिनट भी नहीं डरता हूँ।
हाँ, ये तो क्रिमिनल्स ही नहीं, सिख क्रिमिनल्स हैं जी, ये तो मानसिक रूप से बीमार है।
जो कमी है वो है। निश्चित रूप से ये जो छोटी छोटी बच्चियों के साथ जो रैप के केसेस दर्ज हुए हैं वो बहुत शर्मनाक है। लेकिन प्रयास कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी चालान पेश हो।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया कटारिया साहब, नमस्कार।
धन्यवाद आपका बहुत बहुत।
तो ये था Aamne Samne गृह मंत्री श्री Gulab Chand Kataria जी के साथ। अगले शनिवार हम फिर होंगे आपके बीच, तब तक जय हिंद।